Welcome to our channel ab padhega india। हमने maths के लेक्चर में percentage, time and work, ratio and proportion, इन सारे टॉपिक को देख लिया है। अब इसी सीरीज़ में अगला टॉपिक है वो है mixture and alligation. Mixture and alligation से आप इस रूल का यूज करके आप प्रॉफिट एंड लॉस और उसके अलावा कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट, इन सारे चैप्टर्स के maths को बहुत ही आसानी तरीके से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन mixture and Alligation चैप्टर को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है कि परसेंटेज, रेशियो एंड प्रोपोर्शनल, ये दो चैप्टर्स को आप बहुत अच्छे तरीके से समझें, क्योंकि अगर उन, उन चैप्टर को आप अच्छे तरीके से समझ गए हैं तो इस चैप्टर को समझना बहुत ही आसान होगा आपके लिए। और अगर रेशियो, mixture and Alligation आप समझ गए तो आगे आने वाला कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस, इन, इन सारे क्वेश्चंस को आप चुटकियों में सॉल्व करोगे। इसलिए अगर आपने उन सारे लेक्चर्स को नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट में जाकर और उन सारे टॉपिक के जो भी लेक्चर आए हैं, हर टाइप के क्वेश्चंस उसमें बताए गए हैं, उसे आप एक बार देख लेना, उसके कॉन्सेप्ट को समझ लेना। चलिए आइए हम देखते हैं इस टॉपिक का पहला क्वेश्चन, वो ये है कि equal amount of two, equal weight of two types of milk having milk and water in the ratio three is to one and five is to one are mixed together, then find the ratio of milk and water in the final milk. कह रहा है कि समान मात्रा का दो तरह का दूध जिसमें दूध और पानी का प्रतिशत तीन अनुपात एक, पाँच अनुपात एक है, उनको आपस में मिक्स किया जाता है तो जो फाइनल जो वैल्यू होगा दूध का, उसमें दूध और पानी का क्या अनुपात होगा। ठीक है फ्रेंड्स, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन हो तो जैसे हम पहले भी बनाए थे रेशियो में, आपने देखा होगा इस तरीके का क्वेश्चन हमने सॉल्व किया था। तो पहले हम आपको एक बार रिकैप करवा लेते हैं कि रेशियो के तरीके से हम कैसे बनाते थे। आप देख रहे हो कि तीन अनुपात एक और पाँच अनुपात एक, ये इनका क्या दे दिया, अनुपात दे दिया है। अच्छा, आप दोनों को ऐड करोगे, दूध और इसको, उम, पानी को ऐड करोगे तो यहाँ चार हो रहा है, यहाँ छः हो रहा है। ऐसे केस में हम क्या करते हैं, दोनों का एलसीएम ले लेते हैं। दोनों का एलसीएम लेने पर बारह आ जाएगा, यानी कि दोनों का, क्योंकि equal weight of two type बोल रहा है ना, तो हम क्या करेंगे कि दोनों को बारह कर देंगे। दोनों को बारह करने के लिए ऊपर हम दो से, सॉरी, ऊपर में तीन से और नीचे में दो से मल्टीप्लाई करेंगे, है ना।
ओके, तो तीन से और दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखो इनका रेशियो हो जाएगा नौ अनुपात तीन और दस अनुपात दो। अब दोनों को मिक्स किया जा रहा है, यानी दोनों को जोड़ देंगे तो उन्नीस अनुपात पाँच के अनुपात में इनका क्या हो जाएगा, जो फाइनल वैल्यू होगा मिक्स करने के बाद उसमें दूध और पानी का प्रतिशत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Two types of milk having milk and water, sorry, two types of milk having milk and water in the ratio three is to one and five is to three are mixed together in the ratio two is to one, then find the ratio of milk and water in final milk. Friends, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, इस चैप्टर को हम क्या कर रहे हैं, अभी जो हम क्वेश्चंस को रेशियो तरीके से बना करके आपको रिकैप एक बार करवा रहे हैं, ठीक है। तो आप देखिए, अगर इस तरीके का क्वेश्चन रहता तो हम क्या करते, वही दोनों का अनुपात लिख लेते हैं, तीन अनुपात एक, पाँच अनुपात तीन। अब क्या करते हैं, दोनों का, अब दोनों ऐड आप कर लो, ऐड करने पर क्या आ रहा है, एक चार आ रहा है, यहाँ देखो ऐड करने पर एक चार आ रहा है, एक आठ आ रहा है, यानी एक अनुपात दो के अनुपात में आ गया। तो आप सबसे पहले देखो, पहले दोनों का वजन बराबर करते हैं, तो हमने क्या किया, ऊपर वाले में दो से मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे वाले में एक से, तो वजन बराबर हो जाएगा इसका। ओके, यहाँ तक तो इसका हो गया वजन बड़ा बराबर करने के लिए, है ना। अब कह रहा है कि उनको मिक्स किया जा रहा है दो अनुपात तीन के अनुपात में, यहाँ वजन बराबर हो गया। अब इनको जिस अनुपात में मिक्स कर रहे हैं उतना से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ऊपर वाले को दो अनुपात में, इसको तीन अनुपात में, ठीक है, तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ओवरऑल जो हमारे पास आ जाएगा, ये देखिए सॉल्व करके, वो बारह अनुपात चार और पंद्रह अनुपात नौ आ जाएगा। इन दोनों को ऐड कर देंगे तो सत्ताईस अनुपात तेरह आ जाएगा आंसर। यही फाइनल मिल्क में रेशियो हो जाएगा उसका। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि equal weight of three types of milk having milk and water in the ratio three is to one, five is to three, eleven is to five are mixed together, then find ratio of milk and water in final milk. यानी कि बराबर मात्रा में तीन तरीके का दूध रखा है जिसमें दूध और पानी का प्रतिशत तीन अनुपात एक, पाँच अनुपात तीन और ग्यारह अनुपात पाँच है, उनको आपस में मिलाया जाता है तो जो फाइनल मिल्क बनेगा उसमें प्रतिशत क्या होगा दूध और पानी का। बिल्कुल सेम प्रोसेस, पहले हम तीनों का क्या लिख लेते हैं, रेशियो लिख लेते हैं। रेशियो ऐड करेंगे तो चार हो जाएगा, यहाँ देखो चार हो जाएगा, आप ऐसे देख लो चार, आठ और सोलह।
या तो इसे ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। देखो आप चार आठ सोलह का एलसीएम लेंगे तो सोलह हो जाएगा, है ना, सोलह हो जाएगा। तो इक्वल अमाउंट करना है तो चार में चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह, आठ में दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह, और सोलह में एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह हो जाएगा। यानी इतना से मल्टीप्लाई करेंगे बराबर करने के लिए, ठीक है। तो बराबर करने के बाद जो फाइनल आ जाएगा हमारे पास रेशियो वो है बारह अनुपात चार, दस अनुपात छः, ग्यारह अनुपात पाँच, क्या ना, सारा सोलह सोलह हो गया। अब तीनों को मिक्स किया जा रहा है तो तीनों को हम ऐड कर देंगे, ऐड करके वैल्यू जो आएगा वही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। क्योंकि हम रेशियो मिनिमम वैल्यू में लिखते हैं तो ये देखिए थ्री से डिवाइड हो रहा है तो ग्यारह अनुपात पाँच इसका रेशियो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, in what ratio must a man mix two types of milk having 20% and 30% water respectively so that percent water in the final milk become 24%, है ना। अब देखिए इसे हमने जो बनाया रेशियो के तरीके से भी बना सकते हैं इस क्वेश्चन को, पर क्योंकि मुझे एक अलग टॉपिक, एक नया टॉपिक के बारे में आपको बताना है, जो वहाँ पर प्रीव्यू था वो हमने रेशियो का आपको दे दिया। अब आप Alligation वाले टॉपिक से थोड़ा बनाने की कोशिश करिए। तो Alligation के टॉपिक से जब हम बनाते हैं, आप ये बोलो, कह रहा है क्या twenty percent and thirty percent water. अच्छा आप देखो यहाँ पहले वाले तरीके से भी हम इसे बना सकते हैं। ये देखिए ट्वेंटी परसेंट वाटर है तो मिल्क क्या हो जाता एट्टी परसेंट, यानी चार अनुपात एक में हो जाता उसका, है ना, एट्टी और ट्वेंटी हो जाता मिल्क और उसका रेशियो। इसमें हो जाता सात अनुपात तीन के अनुपात में दूध और पानी। ऐसे करके भी हम बना सकते थे, लेकिन हम एक नया टॉपिक को समझ रहे हैं तो आप इस नए टॉपिक को धीरे धीरे समझने की कोशिश करिए, ठीक है। अभी बिल्कुल इजी क्वेश्चन से लेकर के चल रहे हैं। अच्छा फ्रेंड्स, इस टाइप के क्वेश्चंस में आपको सबसे बड़ी बात ध्यान देने वाली है कि दूध है तो दूध ही सारा हम लिखेंगे, पानी है तो सिर्फ सारा पानी ही लिखेंगे। अगर यहाँ अलग अलग भी दिया रहता कि थर्टी परसेंट अगर मिल्क भी दिया रहता तो हम वाटर निकाल लेते। यहाँ चलो अच्छी बात है कि ये सब में वाटर दे दिया है ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट। फाइनल में ये देखिए क्या दिया है ट्वेंटी फोर परसेंट, ठीक है, परसेंट वाटर। अब क्वेश्चन को आप सबसे पहले समझ लीजिए कि दूध में दो तरीके के दूध में जो पानी का अनुपात है वो है बीस, पानी का परसेंट जो है वो है बीस परसेंट, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, दोनों को इस अनुपात में मिलाया जा रहा है कि उनका जो फाइनल में वाटर का जो पानी का जो प्रतिशत होगा वो चौबीस प्रतिशत हो जाएगा। ये कह रहा है ना, वहाँ अनुपात में दिया हुआ था और फाइनल निकालने कह रहा था, यहाँ क्या है परसेंट दे दिया और कह रहा है कि किस अनुपात में मिलाया जाए। समझिए कोशिश को, किस अनुपात में मिलाया जाए कि इतना प्रतिशत उसमें पानी हो जाए। इस टाइप का क्वेश्चन जब, जब भी हम सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले ध्यान में रखेंगे वाटर है तो वाटर ध्यान में रखेंगे, मिल्क है तो मिल्क ध्यान में रखेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ वाटर दिया है ना ट्वेंटी परसेंट, सॉरी वो एयरपोर्ट के बगल में होने के कारण यही डिस्टर्बेंस है, यहाँ पर फ्लाइट्स की आवाज़ के कारण बहुत ही डिस्टर्बेंस होता है। अब ये देख लो ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट और ट्वेंटी फोर परसेंट। क्या कह रहा है, बीस प्रतिशत है पहले में, फर्स्ट में, सेकंड में तीस प्रतिशत है और मिलाने के बाद कितना प्रतिशत हो जा रहा है, चौबीस प्रतिशत। तो जो मिलाने के बाद होता है ना, यानी जो बाद में जो वैल्यू आ रहा है उसको हम बीचों बीच में रखते हैं। अब हम क्या करेंगे कि एक बार जैसे मान लो ऐसे नॉर्मल सा मैं आपको एक चीज़ समझाती हूँ, ए बी और सी है, तो हम एक बार क्या करेंगे कि ए से सी को माइनस करेंगे, तो अगली बार क्या करेंगे सी से बी को माइनस करेंगे, या फिर अगर हमने ऐसा किया कि सी से ए को माइनस किया, सी से ए को माइनस किया, तो अगली बार क्या करेंगे बी से सी को माइनस करेंगे। ठीक है, जो निकलेगा वही रेशियो निकलेगा। तो आप देखिए बीस परसेंट, तीस प्रतिशत और चौबीस प्रतिशत माइनस करेंगे तो चौबीस में से बीस माइनस करेंगे तो इसके सामने लिखेंगे क्या हो जाएगा, चार प्रतिशत हो जाएगा। और तीस में से चौबीस माइनस करेंगे तो छः प्रतिशत हो जाएगा। हमेशा इसको क्या करेंगे, बिल्कुल सामने सामने ऐसे लिखेंगे, यानी क्रॉस में लिखेंगे इस तरीके से, है ना। तो अनुपात क्या आ गया, तीन अनुपात दो, चार और छः और चार है ना, तो तीन अनुपात दो के अनुपात में हो गया। यानी तीन अनुपात दो के अनुपात में अगर हम मिलाएंगे तो वो कितना हो जाएगा, उसका जो फाइनल में मिल्क हो जाएगा, वाटर हो जाएगा, वो ट्वेंटी फोर परसेंट हो जाएगा।
अच्छा, इसको मैं आप लोगों को एक बार, अ, अ, वो क्या बोलते हैं, एक बार जैसे रिवर्स में हम चेक कर सकते हैं कि क्या ऐसा सच में सही है, अगर रेशियो वाले तरीके से बनाते तो हो सकता था। अगर आप जानना चाहते हो ये चीज़, दूसरा रूल कि हाँ हमने जो किया वो सही है नहीं है, तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में बताना, फिर मैं बताऊंगी कि कैसे इसको चेक कर सकते हैं। अच्छा, अगला क्वेश्चन आप देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि in what ratio a man mix two types of sugar costing at the rate 15 per KG, 25 per KG, so that the rate of final mixture become 21 per KG. कह रहा है कि कोई आदमी किस रेशियो में दो तरह के चीनी को मिलाए जिसका रेट पंद्रह रुपये पर केजी और पच्चीस रुपये पर केजी है, जिससे कि mixture जो है उसका रेट इक्कीस रुपये पर केजी हो जाए। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन है तो मैंने पहले भी बताया, दोनों में चीनी का है पंद्रह, दोनों रेट दिया है तो पंद्रह पच्चीस, और मिलाने के बाद जो रेट आ रहा है यानी इक्कीस आ रहा है उसको बीच में रखेंगे। अब क्या करेंगे, इससे इसको माइनस करके इसके सामने लिख लेंगे तो चार, और इससे इसको माइनस करके इसके सामने लिखेंगे छः, यानी दो अनुपात तीन का रेशियो हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in what ratio must a man mix two types of gold of 16 carat and 24 carat so that new gold is form 22 carat. मतलब कह रहा है कि एक आदमी को किस रेशियो में 16 कैरेट और 24 कैरेट का गोल्ड मिक्स करना चाहिए जिससे कि जो फाइनल बने वो 22 कैरेट का हो जाए। आप हमेशा ध्यान रखें एक चीज़, जो प्योर गोल्ड होता है वो कितने कैरेट का होता है, 24 कैरेट का होता है। सोना मापने का इकाई क्या होता है, तो कैरेट होता है। ठीक है, 16 कह रहा है और 24 कह रहा है, और जो बीच में बाद में बन रहा है वो कितना हो रहा है, 22 हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, वही माइनस करेंगे, 22 से 16 माइनस करके इधर लिख लेंगे 6, और 24 से 22 माइनस करके इधर लिख लेंगे 2, यानी एक अनुपात तीन के अनुपात में हम अगर मिक्स करते हैं तो क्या हो जाएगा, 22 कैरेट फॉर्म होगा। ठीक है, ये तो आपने क्वेश्चंस देखे उसके, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन देखे। अब आपके माइंड में ज़रूर ऐसा क्वेश्चन आ रहा होगा कि इसमें हम इसमें हम मिला कुछ रहे सॉल्व, यहाँ दिया कुछ है और निकल कुछ रहा है, तो क्या दिया रहे तो क्या निकलेगा, मतलब फाइनल हमारा रेशियो निकल रहा है। तो कब क्या दिया रहे और क्या निकलेगा, ये चीज़ देखने के लिए सबसे पहले आप ये देख लीजिए, अगर परसेंट कॉन्सेंट्रेशन दिया रहे, परसेंट कॉन्सेंट्रेशन दिया रहे या फ्रैक्शनल कॉन्सेंट्रेशन, यानी कॉन्सेंट्रेशन अगर दिया रहे तो क्या निकलेगा, वेट ऑफ mixture निकलेगा, टोटल वेट ऑफ mixture निकलेगा। अगर इंक्रीज या डिक्रीज परसेंट में दिया रहे, है ना, अगर मान लो कि दिया हुआ है कि परसेंट में इंक्रीज और डिक्रीज दिया हुआ है, तो उससे जब हम सॉल्व करेंगे तो निकलेगा यही वाले रेशियो से जो mixture Alligation ए बी और सी वाला जो बताया, इससे हम सॉल्व करेंगे तो इस लिस्ट को बिल्कुल आप एकदम माइंड में रखिए। कॉन्सेंट्रेशन दिया है तो वेट निकलेगा, इंक्रीज या डिक्रीज दिया है तो इनिशियल वैल्यू निकलेगा। क्यों? इनिशियल वैल्यू पर ही तो इंक्रीज और डिक्रीज होता है। प्रॉफिट या लॉस दिया हो या फिर परसेंट प्रॉफिट या परसेंट लॉस दिया हो, तो आप ये बताओ कि परसेंट प्रॉफिट या परसेंट लॉस होता किस पर है? कॉस्ट प्राइस पर लॉस, लॉस या प्रॉफिट होता है ना, तो ये दिया रहे तो निकलेगा क्या, कॉस्ट प्राइस निकलेगा। अच्छा, जब इंटरेस्ट दिया रहे या टोटल इंटरेस्ट दिया रहे तो आप ये बताओ कि इंटरेस्ट या टोटल इंटरेस्ट किस पर निकलता है? प्रिंसिपल पर निकलता है, जो मूल्य वैल्यू होता है उसी पर तो निकलता है, यानी प्रिंसिपल निकलेगा। रेट जब दिया रहे तो वेट या नंबर निकलेगा। और अगर स्पीड दिया रहे, इससे स्पीड और टाइम का भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं आप, देखना आगे एग्जाम्पल में क्वेश्चंस देखोगे तो स्पीड दिया रहे तो टाइम का रेशियो निकलेगा और स्ट्रेंथ दिया रहे तो वेट ऑफ mixture निकलेगा। इस वाले लिस्ट को आप ध्यान से देखो, ये और कुछ नहीं रटने वाली चीज़ नहीं है, ये फॉर्मूला है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। क्यों, जैसे आप लॉस या प्रॉफिट किस पर निकालते हो, कॉस्ट पर, प्राइस पर निकालते हो, इंटरेस्ट किस पर निकालते हो, प्रिंसिपल पर निकालते हो, तो यही सारे चीज़ें ये एक कह लो कि समरी की तरह से बना करके आपको दे दिया गया है, एक इकट्ठा करके, जिससे कि आपके माइंड में ये चीज़ रहे। तो आप इस लिस्ट को दो चार बार पढ़कर ध्यान से समझ करके और बिल्कुल आप अपने माइंड में फिक्स कर लो। आगे देखते हैं क्वेश्चन कि a man bought a TV and a radio in 10,000 and sells TV at 4% profit and, and radio at 6% loss, and he gets overall 1% loss. Find the price of TV.
कह रहा है कि एक आदमी एक टीवी और एक रेडियो दस हज़ार में खरीदता है। टीवी को वो चार प्रतिशत प्रॉफिट पर और रेडियो को छः प्रतिशत लॉस पर बेच देता है। उसके बाद भी एक प्रतिशत का उसे लॉस होता है। तो निकालना है कि टीवी और इसका प्राइस क्या है। ठीक है, जो ऊपर वाली लिस्ट में हमने बताया, ऐसे भी क्वेश्चन में तो दिया रहेगा ही रहेगा कि क्या फाइंड आउट करना है, लेकिन आपको भी पता होना चाहिए कि प्रॉफिट लॉस है तो क्या निकलेगा, उसका कॉस्ट प्राइस निकलेगा। अभी भी बताई थी मैं। अच्छा फ्रेंड्स, जब हम नॉर्मल तरीके से चलते थे तो ऐसे क्वेश्चन को क्या बनाते थे, यही करते थे ना, माना कि एक का वैल्यू एक्स है तो दूसरे का दस हज़ार माइनस एक्स, एक्स पर एक पर एक सौ चार प्रतिशत लगा देते और एक पर नाइन्टी फोर प्रतिशत लगा देते, फिर सॉल्व करते, फिर एक प्रतिशत आता। लेकिन अब क्या करेंगे, अब हम उस, उस जो तरीका था उस तरीके को छोड़ेंगे, क्योंकि हमें कंपटीशन क्लियर करना है तो उस तरीके को छोड़ेंगे। अब ऐसा करते हैं, आप एक तरफ टीवी लिख लो, एक तरफ रेडियो लिख लो, ओके। अब आप देखोगे टीवी और रेडियो, टीवी कितना दस प्रतिशत प्रॉफिट यानी प्लस फोर प्रतिशत सॉरी, और रेडियो छः प्रतिशत लॉस यानी माइनस छः प्रतिशत, और पूरा लॉस उसे कितना हो रहा है, एक प्रतिशत का लॉस हो रहा है। अभी हमने आपको क्या बताया था, याद करो आप, इससे इसको माइनस करेंगे तो minus six minus minus one minus six plus one यानी कि माइनस फाइव हो जाएगा, माइनस फाइव, और फोर से वन को माइनस वन को माइनस करेंगे तो फोर माइनस माइनस वन यानी कि सॉरी फोर प्लस वन तो कितना हो गया फाइव, यानी रेशियो एक अनुपात एक में आ गया है ना। ये रेशियो क्या का रेशियो आया, कॉस्ट प्राइस का रेशियो आ गया। अच्छा आप ये बताइए, अगर कॉस्ट प्राइस इनका एक अनुपात एक में है यानी दो हो गया, और दो यूनिट बराबर दिया हुआ है दस हज़ार, तो एक बराबर पाँच हज़ार हो जाएगा, यानी दोनों का पाँच पाँच हज़ार रुपया रेट हो गया। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। In a school fifteen percent boys thirty percent girls leave the school, therefore total number of students decreased by twenty one percent. Find the ratio between boys and girls in the school.
सॉरी, कह रहा है कि एक स्कूल में पंद्रह प्रतिशत लड़के, तीस प्रतिशत लड़कियां छुट्टी पर गए और इस कारण जो टोटल विद्यार्थी हैं वो इक्कीस प्रतिशत कम हो गए। तो निकालना है कि स्कूल में लड़के और लड़कियों का अनुपात क्या था। अच्छा, आप ये बताओ, लड़कों और लड़कियों का नंबर ये तो मिलाकर जो है वो स्कूल के टोटल स्टूडेंट्स है, यानी टोटल विद्यार्थी का संख्या निकलता है, है ना। तो इसको निकालने के लिए अगर हमारे पास प्रतिशत दिया हुआ है तो इससे क्या निकल जाएगा, रेशियो निकल जाएगा उनके टोटल नंबर का। तो देखिए यहाँ पंद्रह प्रतिशत और तीस प्रतिशत का रेशियो दिया हुआ है, है ना। और ये छुट्टी पर चले जाते हैं, इतना प्रतिशत छुट्टी पर चले जाते हैं तो कितना संख्या में कमी आता है, इक्कीस प्रतिशत कम हो जाता है। इक्कीस को बीच में लिख लिए। अब माइनस करो आप, तीस से इक्कीस को माइनस करोगे तो नौ होगा और इक्कीस से पंद्रह को माइनस करोगे तो छः, यानी तीन अनुपात दो। तो तीन अनुपात दो के रेशियो में क्या थे, वहाँ पर स्टूडेंट्स थे, यानी कि बॉयज़ और गर्ल्स थे। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। A man has some cows, hens and total number of heads is 200 and total number of legs is 580. Find the number of cows. अच्छा, आप ये बताओ, आप मुझे बताओ कि इस क्वेश्चन को तो बहुत तरीके से बना सकते हैं, बहुत ही तरीके से। ये ऐसा क्वेश्चन है जो मुझे नहीं लगता हर इंसान अलग-अलग तरीके से बनाता होगा, पर क्योंकि हम mixture and Alligation पढ़ रहे हैं तो हम इसी तरीके से बनाने की कोशिश करेंगे। आप ये बताओ, या तो हेड, हेड तो दोनों का बराबर ही होता है, है ना। क्या डिफरेंस होता है, उनके पैरों की संख्या में डिफरेंस होता है। तो पैरों की संख्या में डिफरेंस होता है, ऐसा करते हैं हम, एक तरफ हेन और एक तरफ काउ लिख लेते हैं। हेन के पैर कितने, दो, काउ के चार, है ना, गाय के चार होते हैं। अब ये बोलो कि जो टोटल जितने हैं पैर, है ना, लेग्स, टोटल जितने लेग्स हैं उसका एवरेज निकाल लेते हैं। एवरेज निकालने के लिए क्या करेंगे, total heads total legs divided by total number of heads, यानी कि टोटल नंबर ऑफ एनिमल्स। इससे हम करेंगे तो एवरेज हमारे पास एवरेज निकल जाएगा 2.9।
ओके, एवरेज 2.9 निकल गया। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन करेंगे तो हम एवरेज निकाल लेंगे। इसको ऐसे करने का तो और भी तरीका है, पर ये बहुत ही इजी तरीका है। तो आप एवरेज निकाल लोगे। एवरेज निकालने के बाद 2.9 आ गया, 2.9 तो मिडल में हो गया ना, तो क्या करेंगे, ये यानी कि बाद वाला चीज़ 2.9 आ रहा है तो ये बीच में रख लेंगे, तो 2 4 और बीच में 2.9 माइनस करेंगे तो 1.1 हो जाएगा और इधर 0.9 हो जाएगा। इनका प्रतिशत निकालेंगे तो ग्यारह अनुपात नौ। ओके, अच्छा ग्यारह नौ मिलाकर बीस और बीस बराबर दो सौ है तो एक बराबर दस, तो निकालने का रहा है गाय का संख्या, तो गाय तो नौ यूनिट है ना, तो नौ यूनिट बराबर ninety rupee, sorry ninety cows. Okay, आगे का क्वेश्चन देखते हैं। A students appear in an examination having 100 questions and he gets 4 mark for each right answer and 1 marks deducted from every wrong answer. If he gets 300 marks then find right answers. अच्छा फ्रेंड्स, ये तो वही हो गया एसएससी वाला एग्जाम, चार पर चार गलती पर एक नंबर है ना, ये कट जाता है, वही सेम चीज़ है ये। तो आप ये बताओ कि सही करने पर कितना मिल रहा है, चार, और गलत करने पर एक कम हो जा रहा है ना। सौ क्वेश्चन है और तीन सौ नंबर आता है, एवरेज निकाल लेंगे, तीन सौ नंबर बटा सौ, यानी एवरेज तीन हो गया, तो एवरेज को हम बीच में रख लिए। ओके, इसे जब हम सॉल्व करेंगे, चार तीन और एक ऐसे रख के जब सॉल्व करेंगे तो आप ये देखो, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो फोर हो जाएगा और इससे इसको माइनस करेंगे तो वन हो जाएगा, यानी चार अनुपात एक के अनुपात में हो गया। ठीक है, तो सौ क्वेश्चन है तो सही क्वेश्चन अस्सी और गलत क्वेश्चन बीस है ना, चार अनुपात एक के अनुपात में हो गया, पाँच यूनिट बराबर सौ, तो एक यूनिट बराबर बीस, तो चार बराबर अस्सी और एक बराबर बीस, तो सही आंसर कितने दिए, अस्सी सही आंसर दिए उसने, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, a man travel 300 kilometre by bus and train in 6 hour. If speed of bus is 40 kilometre per hour and speed of train is 70 kilometre per hour, find the distance. अच्छा आप ये बताओ, <clears throat> क्या दिया हुआ है, find the travel distance travelled by bus. Okay, total kilometre दे दिया है। आप ये निकालो कितना घंटा लेता है। यहाँ देखो सिक्स आवर्स वो लेता है, छः घंटे लेता है ना, यानी कि एक हमारे पास क्या क्या दिया है, स्पीड दिया है, दो स्पीड दे दिया है, तो हम एवरेज स्पीड निकाल लेते हैं। क्यों दो स्पीड दे रखा है, तो एवरेज स्पीड निकाल लेंगे। एवरेज स्पीड निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल दूरी बटा, सॉरी, यहाँ हम क्या करेंगे कि एवरेज स्पीड निकाल लेंगे। एवरेज, अच्छा आप देखिए इस क्वेश्चन को, एवरेज स्पीड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, total distance by total time, यानी कि 50 किलोमीटर पर आवर हो गया एवरेज स्पीड। स्पीड क्या क्या दिया है, 40 दिया है, 70 दिया है, 50 हो गया ये एवरेज। तो रेशियो निकालेंगे तो क्या हो गया, 20 और 10, यानी दो अनुपात एक का रेशियो निकल गया। स्पीड का जब दिया हुआ रहे तो उससे हम क्या निकालते हैं, पहले स्टार्टिंग के लिस्ट में हमने बताया था कि स्पीड जब दिया रहे तो उससे रेशियो क्या क्या निकलता है, टाइम का रेशियो निकलता है। अच्छा, दो अनुपात एक ये टाइम का रेशियो है ना, यानी थ्री यूनिट इक्वल्स टू सिक्स, तो एक यूनिट बराबर दो, यानी टाइम हो गया चार घंटा और दो घंटा, यानी चार घंटा वो बस से चल रहा है और दो घंटा ट्रेन से चल रहा है, है ना। अभी देखो आप, बस का जो स्पीड है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो चार घंटा में चार गुना चालीस यानी 160 किलोमीटर बस से चलेगा, और 70 किलोमीटर प्रति घंटा ट्रेन का स्पीड है और दो घंटे चलता है तो 140 किलोमीटर ट्रेन से चलेगा। ये हो गया आंसर। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस रेशियो में, किस अनुपात में एक आदमी दूध और किस अनुपात में एक आदमी दो तरीके के दूध को मिलाए जिसमें कि, I am so sorry, question आप इंग्लिश में समझ लो पहले। In what ratio must a man mix water in the milk having 80% pure milk so that <clears throat> percent pure milk in final milk becomes 60%। कह रहा है कि कोई दूध है जिसमें 80% दूध है और उसमें कितना प्रतिशत पानी मिलाया जाए जिससे कि फाइनल में जो है वो 60% दूध का मात्रा रह जाए। इसे हम ऐसा करेंगे, हमने पहले भी बताया था ना आपको, एक दूध के हिसाब से या पानी के हिसाब से, दोनों में से किसी भी हिसाब से हम बना सकते हैं। अच्छा आप ये बताओ, पानी कितना ऐड कर रहा है, पानी ऐड कर रहा है ना, तो पानी में दूध का प्रतिशत कितना होगा, दूध के हिसाब से बनाते हैं तो पानी में दूध का प्रतिशत जीरो, और अगर पानी के हिसाब से बनाते हैं तो पानी का प्रतिशत सौ। दूध का मात्रा कितना है? अस्सी, और तो दूध का मात्रा अगर अस्सी है तो पानी कितना हो जाएगा? बीस। फाइनल में दूध साठ है तो पानी कितना हो जाएगा? चालीस। सॉल्व करेंगे तो बीस इधर और साठ इधर, यानी एक अनुपात तीन, और इसको भी सॉल्व करेंगे तो बीस इधर साठ इधर, एक अनुपात तीन। सेम आंसर आ गया ना। आगे देखते हैं, कह रहा है कि दो तरीके का दूध है, एक में चालीस प्रतिशत पानी है और दूसरे में बीस, एक में बीस प्रतिशत पानी है, दूसरे में चालीस प्रतिशत पानी है। उन्हें किस अनुपात में मिलाया जाए जिससे कि फाइनल में दूध का जो प्रतिशत है वो हो जाए अट्ठाईस प्रतिशत। तो बीस, चालीस और अट्ठाईस रेशियो निकल गया, तीन अनुपात दो रेशियो। हाँ, ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा अलग क्वेश्चन है, अभी धीरे धीरे टाइप्स चेंज होते जाएंगे। ये क्वेश्चन है, in what ratio must a man mix two types of milk having milk and water in the ratio three is to two, four is to one, so that the ratio of milk and water in the final milk becomes three is to one. यानी किस अनुपात में एक आदमी दो तरीके के दूध को, जिसमें कि दूध और पानी का प्रतिशत अनुपात तीन अनुपात दो, चार अनुपात एक है, मिलाए जिससे कि फाइनल में दूध और पानी का प्रतिशत तीन अनुपात एक हो जाए। फ्रेंड्स, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहे तो हम क्या करेंगे, ऐसा करो, आप, आपने क्या किया, दूध और पानी का दोनों में प्रतिशत लिख लिया और एक फाइनल में आ रहा है वो भी आप लिख लो। फ्रैक्शन में अगर चेंज करते हो तो सिर्फ दूध दूध लेते हैं अगर, क्योंकि मैंने अभी बताया ना कि जो भी लेंगे तो सेम क्वालिटी का चीज़ लेंगे, यानी तीन बटा पाँच हो गया दूध का इसमें, और इसमें चार बटा पाँच हो गया, और यहाँ क्या तीन बटा पाँच हो गया। मिल्क बाई टोटल, टोटल कितना है फाइव, टोटल फाइव, और यहाँ टोटल फोर, ये आ गया। इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो एक बटा बीस और तीन बटा बीस यानी एक अनुपात तीन का रेशियो आ जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, in what ratio must a man mix two types of sugar costing at the rate twenty per K G, forty per K G, so that after selling the mixture forty per K G a man gets twenty five percent profit. कह रहा है कि कोई आदमी दो तरीके का चीनी जिसका जो कीमत है वो है बीस रुपये पर केजी और चालीस रुपये पर केजी, वो किस अनुपात में मिलाए जिससे कि अगर वो उस मिक्सर को चालीस रुपये पर केजी बेचता है तो पच्चीस प्रतिशत का प्रॉफिट होता है। ये कह रहा है क्वेश्चन। अच्छा आप ये बताओ, चालीस प्रतिशत, चालीस रुपये अगर बेचता है तो पच्चीस प्रतिशत की प्रॉफिट होती है ना। अगर एक सौ रुपये बेचता, पच्चीस प्रतिशत प्रॉफिट मतलब एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस प्रतिशत, तो कितना हो जाता है चालीस। एक सौ अगर सीपी है उसका एक सौ पच्चीस प्रतिशत बराबर चालीस, पाँच और चार पच्चीस से काटेंगे तो आठ, यानी x का वैल्यू आठ चौका बत्तीस हो गया। X का वैल्यू बत्तीस हो गया, यानी कि मूल्य जो है इसका क्रय मूल्य पर अगर रहता, अगर प्रॉफिट नहीं लेता तो क्रय मूल्य कितना आ जाता, बत्तीस आ जाता। बीस, चालीस और जो ओवरऑल आ रहा है वो क्या है, बत्तीस। इसका रेशियो निकालेंगे, चालीस से बत्तीस को माइनस करेंगे आठ और बत्तीस से बीस को माइनस करेंगे बारह, यानी दो अनुपात तीन के रेशियो में अगर ये मिलाता है तो चालीस रुपये पर के जी बेचने पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है। इसे कह रहा है कि दूध है, दो तरीके का दूध रखा है, उसमें क्या है कि तीन अनुपात दो के रेशियो में वो दूध है। अगर बीस लीटर उसमें से दूध निकाल लिया जाता है, किसी कंटेनर में जो दूध रखा है वो दो तीन अनुपात दो के अनुपात में है दूध और पानी का प्रतिशत, सॉरी अनुपात, उसमें से बीस लीटर दूध निकाल लिया जाता है और बीस लीटर और इक्वल अमाउंट का पानी उसमें मिला दिया जाता है, तो जो दूध और पानी का रेशियो है वो एक अनुपात एक हो जाता है। तो निकालना है कि इनिशियल वैल्यू दूध का कितना था। ठीक है, अब देखते हैं इस क्वेश्चन को। अच्छा, इसमें देखिए आप तीन बार चेंजिंग हो रहा है ना। एक तो इनिशियल अमाउंट था, इनिशियल था तीन अनुपात दो। एक क्या हुआ कि अगर इनिशियल में से <clears throat> बीस लीटर निकाल लिया गया, अब आप ही बताओ अगर बीस लीटर निकाल लिया जाता है या चालीस लीटर कितना भी निकाल लिया जाता है, तो क्या रेशियो में कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं ना, वो निकाला गया तो मिक्सचर ही निकाला गया ना, तो रेशियो में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यानी इनिशियल जो था रेशियो वही मिडिल रेशियो रह जाएगा। अब क्या किया जा रहा है कि पानी मिलाया जा रहा है, पानी मिलाया जाए या दूध मिलाया जाए, अलग अलग अमाउंट का चीज़ है ये, तो अगर उसको मिलाया जा रहा है तब फ़र्क पड़ेगा। तो पानी मिलाने के बाद जो फाइनल रेशियो है वो एक अनुपात एक आ जा रहा है, है ना। आप इधर लिख लो कि बीस प्रतिशत बीस लीटर निकाला गया और बीस लीटर पानी ऐड किया गया, साइड में लिख लो हिंट्स के लिए।
अच्छा आप ये बताइए, निकाला जा रहा है या मिलाया जा रहा है? चेंजिंग तो वाटर में हो रहा है ना, मिल्क तो बराबर ही है, तो हम मिल्क को क्या करेंगे, इक्वल कर लेंगे। यहाँ एक है ना और यहाँ मिल्क तीन है, तो हम तीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो मिल्क इक्वल हो जाएगा, क्योंकि मिल्क में तो हम कोई फर्क कर नहीं रहे, तो तीन अनुपात तीन हो जाएगा। ठीक है। अच्छा यहाँ देखो आप, दो यहाँ है और तीन यहाँ है, यानी एक यूनिट जब बढ़ रहा है तो एक यूनिट बढ़ने का मतलब है कि बीस लीटर है ना। क्यों एक यूनिट का फर्क क्यों आ रहा है जब बीस लीटर पानी ऐड किया जा रहा है? तो वन यूनिट बराबर ट्वेंटी लीटर, तो टोटल है कितना, पाँच यूनिट है, तीन अनुपात दो के अनुपात में है ना, तो पाँच यूनिट बराबर एक सौ लीटर, तो सौ तो मिडिल हो गया ना। अब हमने क्या किया था, बीस लीटर निकाल भी तो लिया था, तो बीस लीटर निकाल लिया था, तो सौ प्लस बीस यानी कि एक सौ बीस लीटर उसका आंसर हो जाएगा। अब हम फ्रेंड्स इसमें जो क्वेश्चंस अभी आप देखे, इसे हम एक तो बना रहे हैं रूल के हिसाब से, अभी Alligation Mixture Alligation के हिसाब से, इसमें हम कुछ tricks का भी यूज कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट आपको पहले बता दिया गया, ट्रिक, tricks का यूज कर सकते हैं। तो कुछ tricks हम देखते हैं, ये tricks ऐसा नहीं है, फुली कॉन्सेप्ट बेस्ड ही है ये। तो आप देखो यहाँ क्या है, अगर कह रहा है कि एक के जी दूध है, from a K G milk X K G milk is taken out. अगर एक, एक के जी दूध है, एक्स के जी मिल्क निकाल लिया गया और equal amount of water added, then this process done for N times. एक बार जैसे किया था तो हमने क्या किया, रूल निकाल लिया था ना, एक बार किया था तो हम उसका Mixture and Alligation से अभी जो क्वेश्चन सॉल्व किए है ना। लेकिन अब कह रहा है कि एक के जी कोई दूध है और एक्स के जी उसमें से निकाल लिया जाता है दूध और उतना ही पानी ऐड कर दिया जाता है और ऐसा एन टाइम्स किया जाता है। तो एन टाइम्स मतलब कितना भी टाइम, दो बार चार बार कुछ भी दिया जा सकता है। तो weight, sorry, weight of pure milk in final milk, यानी कि प्योर दूध, प्योर दूध जो होगा फाइनल मिल्क में वो कितना होगा। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको निकालने के लिए फॉर्मूला है one minus X by A. X क्या है, एक्स जितना दूध निकाला जा रहा है वो उतना, और by A, A total amount के पावर एन इंटू ए यानी टोटल अमाउंट। ये क्या है, वेट ऑफ प्योर मिल्क निकालना हो तो।
अच्छा, परसेंट प्योर मिल्क अगर निकालना हो, वेट तो निकालना था तो ये हो गया, परसेंट प्योर मिल्क अगर निकालना हो तो ये पोर्शन सेम रहेगा, one minus X by A के पावर एन और इंटू क्या, परसेंट निकालना है तो सौ से गुना करेंगे, वेट निकालना है तो इनिशियल वेट से गुना करेंगे। ध्यान रखो आप, वेट निकालना है तो इनिशियल वेट से गुना करेंगे, परसेंट निकालना है तो परसेंट तो सौ से गुना करते हैं ना, तो सौ से गुना करेंगे। और फ्रैक्शन निकालना हो तो क्या करेंगे, फ्रैक्शन निकालना हो तो फ्रैक्शन क्या होता है, वन होता है ना, फ्रैक्शन की अगर बात करें तो वन हम लेते हैं इक्वल, तो फ्रैक्शन निकालना हो तो वन से गुना करेंगे। ये हो गया, ट्रिक में भी आपको ट्रिक बता दिया गया। हाँ चलो अब देखते हैं दूसरा टाइप का। From a K G milk having from a K G milk having R percent pure milk, X K G milk is taken out and filled with water and this process is done n times, then weight of pure milk in final milk. कह रहा है कि एक के जी दूध है जिसमें कि आर प्रतिशत प्योर मिल्क है, दूध में पानी का भी मात्रा होगा ना, तो आर प्रतिशत प्योर मिल्क है, उसमें से एक्स के जी जो दूध है वो निकाल लिया गया और उतना ही पानी ऐड कर दिया गया, ठीक है, और ऐसा प्रोसेस एन टाइम्स किया गया, तो वेट क्या होगा प्योर मिल्क का। जब इस तरीके का निकालना है तो पहले क्या था, one minus X by A के पावर एन और इंटू आर इंटू ए था। वेट निकालने के लिए ए यानी टोटल अमाउंट से गुना किया था हमने, याद है ना आपको। अब ये बताओ आर प्रतिशत प्योर मिल्क था ना, तो इंटू आर बाई हंड्रेड कर देंगे, पहले वाले रूल में इंटू आर बाई हंड्रेड कर देंगे। अच्छा, इसी में अगर परसेंट प्योर मिल्क निकालना रहता तो आप क्या करते, परसेंट प्योर मिल्क निकालना रहता तो परसेंट वाला याद है आपको, इसमें हमने क्या किया था, इंटू हंड्रेड किया था ना परसेंट वाले में ऊपर में, तो आर प्रतिशत है ना, तो आप देखो अगर नीचे हंड्रेड रहता भी तो ये मल्टी ये डिवाइड हो जाता ना, यानी फाइनल हमारे पास क्या, R into one minus X by A के पावर एन। फॉर्मूला आप फिर से ध्यान रखो, हम सिर्फ एक फॉर्मूला लेकर चल रहे हैं, इतना के पावर एन, और इसी के साथ अगर वेट कर रहा है तो वेट से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, परसेंट कर रहा है तो परसेंट से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, यानी सौ से मल्टीप्लाई कर रहा है, फ्रैक्शन कर रहा है तो वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और तो कुछ नहीं चेंजिंग कर रहे हैं। अच्छा, अगर इसी में फ्रैक्शन निकालना रहे तो हम क्या करेंगे, अगर फ्रैक्शन निकालना रहता तो हम सेम में क्या करते, आर कितना है, आर प्रतिशत ना, तो आर बाई हंड्रेड कर देते, तो इससे क्या निकल जाता, फ्रैक्शन निकल जाता, फ्रैक्शन ऑफ प्योर मिल्क निकल जाता, ठीक है।
अच्छा, जो अभी आपको कॉन्सेप्ट बताया गया उस पर कुछ क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। वो क्वेश्चंस इस तरीके से हैं। वो क्वेश्चन है कि फ्रॉम 50 लीटर ऑफ मिल्क, याद रखिए 50 लीटर ऑफ मिल्क यानी कि वजन ए जो वहाँ पर था वही है ना, 50 litre. 5 K G milk is taken out, जो एक्स हम मान रहे थे वही है यहाँ पर कितना, 5 litre. 5 litre milk is taken out and equal amount of water is added and this process is done for 3 times. जो एन था वो 3 हो गया। Then find weight of pure milk, ठीक है, वेट निकालने का रहा है। Same process, 1 minus x 5 by A 50 का पावर 3 है ना, और इनटू वेट निकालने का रहा है तो कितना करेंगे, 50 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। परसेंट निकालने का था, जैसे परसेंट निकालने का रहा है तो कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। फ्रैक्शन निकालने का था तो 1 से, यानी कि वही रह जाता। इसको हम सॉल्व करेंगे, 10 हो जाएगा, यानी कि 9/10 का होल क्यू सॉल्व करेंगे तो इतना हो जाएगा 36.45 लीटर। और अगर उसी को परसेंट में करते हैं, यहाँ देखिए आप, अगर उसी को परसेंट में करते तो यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई करते तो इतना आ जाता है ना। अब देखिए अगला question, from 50 KG of milk having 80% pure milk, हाँ ध्यान रखिए आर परसेंट प्योर मिल्क वाली जो क्वेश्चन थी, जो कॉन्सेप्ट बताया था वो आ गया ना, आर परसेंट प्योर मिल्क वाला। 5 litre is taken out and equal amount of water is added. This process is done for one time more than percent pure milk in fine, find the percent pure milk. कह रहा है कि 50 लीटर दूध में 80% प्योर मिल्क है, 5 लीटर दूध को निकाल लिया गया और उतना ही दूध पानी को मिला दिया गया और इस प्रोसेस को एक दो बार किया गया, sorry for one time more, one time more यानी कि दो बार किया गया। ऐसा प्रोसेस कितने बार, वन टाइम्स मोर यानी दो बार किया गया। तो percent milk, percent pure milk निकालना है। सेम प्रोसेस, 1 माइनस एक्स का जो वैल्यू था यानी 5 बाई टोटल जितना था 50 का पावर 2 इंटू, आप देखो क्या कह रहा है यहाँ पर, फ्रैक्स यहाँ पर आप देखो कितना में कह रहा है, फ्रैक्शन में कह रहा है ना, तो फ्रैक्शन में कहने के लिए 80 से आप मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। 80 से मल्टीप्लाई जब करोगे तो अब इसको जब सॉल्व आप करोगे तो आ जाएगा 64.8% इसका आंसर। अच्छा, अगर इसी में कह देता कि आपको मिल्क का अमाउंट निकालना है यानी वेट निकालना है, तब क्या करते, तब अमाउंट वाला फॉर्मूला लगाते हैं। क्या अमाउंट वाला फॉर्मूला, इसी में आप क्या करते, यहाँ देखो एट्टी बाई हंड्रेड और इंटू फिफ्टी कर देते, इससे सॉल्व कर देते हैं ना। कितना इजी तरीका, एक कॉन्सेप्ट पर सारा कुछ है। अगला देखिए, 50 लीटर दूध में 20% पानी है, ठीक है, और 5 लीटर दूध को निकाल लिया जाता है और उतना ही पानी मिला दिया जाता है। इस प्रोसेस को 1 टाइम्स मोर यानी 2 बार किया जाता है, तो फाइनल जो मिल्क है उसमें प्रतिशत पानी का निकालें। अच्छा, प्रतिशत पानी का है ना, आप ये बताओ क्या कह रहा है कि 20% water, okay, percent water equals to ऐसा हो सकता है 100 माइनस परसेंट मिल्क होगा ना, ठीक है। पहले परसेंट मिल्क के लिए हम फॉर्मूला लगा देते हैं और फिर माइनस कर देंगे। परसेंट मिल्क कैसे निकालेंगे, परसेंट मिल्क निकालने के लिए 80%, 20% अगर 20% अगर पानी है तो 80% दूध होगा ना, 80% गुना 1 माइनस फाइव बाई फिफ्टी के पावर टू, सॉल्व करेंगे तो 64.8 हो जाएगा। अगर ये तो परसेंट मिल्क हो गया ना, परसेंट मिल्क, तो परसेंट वाटर कितना हो जाएगा, 100 माइनस सिक्सटी फोर पॉइंट एट यानी कि 35.2% हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, from forty, from 40 K G milk having 19% water, 1/3 milk is taken out and equal amount of water added and this process is done 2 times more. ध्यान रखो आप, 1 टाइम्स मोर तो कितना हो गया, 2 बार, 2 टाइम्स मोर तो 3 बार, ऐसे हो जाएगा ना। Then find percent water in final milk. घबराने वाली बात नहीं है, वहाँ अमाउंट दे दिया था, तो यहाँ आप बताओ कि 40 <clears throat> सॉरी, यहाँ आप देखो 40 का 1/3 यानी 40/3 निकाल लिया जा रहा है, क्या प्रॉब्लम है, 1 माइनस फोर्टी बाई थ्री और divided by forty, divided by forty क्यों, क्योंकि टोटल तो इतना ही है ना, और इतना के पावर 3, और कितना 19% अगर पानी है तो कितना 81% उसमें दूध हो जाएगा, 81% यानी 24% आ जाएगा, है ना। 24% अगर परसेंट मिल्क हो गया तो परसेंट वाटर कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फोर यानी 76%।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, a container contains 360 litre of milk, 120 litre is taken out and equal amount of water is added again, 90 litre is taken out and equal amount of water is added again, and 60 litre is taken out and equal amount of water is added again. Find the ratio of milk and water in the final milk. ठीक है, कोई बात नहीं है। अच्छा आप ये बताओ, बिल्कुल सेम है, कोई इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। आप ऐसा बोलो, उसमें जब एन टाइम्स दे दिया था, सेम अमाउंट निकाला जा रहा था, सेम ऐड किया जा रहा था, तब तो एन टाइम्स दे दिया था ना। इसमें क्या किया कि हर बार अलग अलग अमाउंट निकाला जा रहा है, तो अमाउंट निकालने के लिए ही तो ये था one minus X by A. ऐसा करेंगे हम हर बार अलग अलग सॉल्व कर लेंगे। एक बार अगर 120 लीटर निकालता है तब वैल्यू क्या हो जाता है दो बटा तीन, एक बार नब्बे निकालता है तब वैल्यू तीन बटा चार, साठ निकालता है तो वैल्यू कितना पाँच बटा छः, है ना। ऐसा हमने कर लिया और सभी को कितना कर रहा है, बार बार रिपीट करके निकाल रहा है ना, तो हम सभी को क्या किए, मल्टीप्लाई कर लिए। ओके, मल्टीप्लाई करके जो हमारे पास फाइनल वैल्यू आया वो आया पाँच बटा बारह। मल्टीप्लाई क्यों किया, लगातार लगातार नहीं कर रहा है ना, तो सेम अमाउंट ही तो मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे, ठीक है। तो पाँच बटा बारह आ गया। अच्छा आप ये बताओ, इसमें पाँच बटा बारह आ गया ना, पाँच बटा बारह क्या आया, मिल्क का फ्रैक्शन आया, मिल्क बाई टोटल आया ना ये, तो दूध और पानी का क्या हो जाएगा, तो मिल्क हो गया पाँच और टोटल नीचे बारह है, यानी कि पानी कितना हो जाएगा सात, तो पाँच अनुपात सात का रेशियो हो जाएगा पानी और इसका अनुपात। कितना इजी था ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Five litre is taken out from a container full of water and filled by pure milk. This process is done one time more, then ratio of milk and water in the final solution becomes sixteen is to nine. Find the capacity of the container. कह रहा है कि किसी कंटेनर में से पाँच लीटर निकाल लिया गया जो कि पानी से फुल है, उसमें से पाँच लीटर निकाल दिया गया और प्योर मिल्क उसमें डाल दिया गया, और इस प्रोसेस को एक और बार किया गया, यानी टोटल दो बार किया गया, तो रेशियो हो जाता है दूध और पानी का, वो हो जाता है सोलह अनुपात नौ। तो कह रहा है कि कैपेसिटी निकालना है। अच्छा आप ये बोलो, हाँ अभी तक क्या था, दे दे रहा था कि इतना लीटर कंटेनर की कैपेसिटी, अभी क्या किया, कैपेसिटी नहीं दिया है, लेकिन रेशियो तो दे दिया, ठीक है।
अगर हम इसको सॉल्व करते, फ्रैक्शन ऑफ फाइनल मिल्क अगर हम निकालते, फ्रैक्शन, फ्रैक्शन क्यों निकालते, फ्रैक्शन में एक से मल्टीप्लाई करना होता है ना, इसलिए, और तो कुछ दिया हुआ है नहीं। तो अगर हम निकालते, ए मान लेते इनिशियल अमाउंट, तो इस, इसी प्रोसेस पर निकालते ना। और इस प्रोसेस पर निकालने पर आप देखो सोलह अनुपात नौ में दिया हुआ है अगर रेशियो, ठीक है, तो ये क्या है, मिल्क एंड वाटर का रेशियो दिया हुआ है सोलह अनुपात नौ में। क्या ये देखो आप, ए तो वाटर है ना, ए वाटर है तो हम वाटर की रेशियो ले लेते हैं, तो नौ वाटर तो यहाँ नौ है, nine divided by twenty five, twenty five क्यों, दोनों ऐड करने पर ट्वेंटी फाइव, तो सॉल्व करने पर नौ बटा बारह ही आ जाएगा। इधर भी अगर हम फ्रैक्शन से करते हैं, इधर भी फ्रैक्शन में आ गया। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से अंडर रूट हो जाएगा तो तीन बटा पाँच। इसको जब हम फाइनली सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा बा, यहाँ देखो आप ए इक्वल्स टू आ जाएगा ट्वेंटी, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फाइव बाई टू यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव लीटर आ जाएगा। यानी इसकी जो पानी की कैपेसिटी है वो कितनी हो जाएगी, twenty five point, twelve point five प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखेंगे। चलो फ्रेंड्स, इतना तो हो गया। इस टाइप के जितने, जितने भी तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते थे वो तो आपको बता दिया गया। और भी इस चैप्टर में ratio, sorry ratio and proportion नहीं, mixture and Alligation चैप्टर में और भी बहुत ही तरीके के क्वेश्चन है। लगभग हर चैप्टर से क्वेश्चन इस टॉपिक में आ जाता है और इस प्रोसेस से आप बना सकते हो। इसलिए आगे का वीडियो, ये वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, इसलिए आगे का वीडियो हम आगे कंटिन्यू करेंगे दूसरे लेक्चर में और कुछ अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस हम देखेंगे। तब तक आप ध्यान से इन सारे क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करो और अगर समझ में ना आए तो प्रीवियस जो आपने रेशियो प्रोपोर्शन और परसेंटेज वगैरह जो बताया है मैंने, उस लेक्चर को एक बार देख लो, जिससे कि इसको समझने में आसानी हो। और फिर मैं सेम चीज़ कहना चाहूँगी, एक बार अगर आप समझ लो तो अपने दोस्तों को समझाओ इस बारे में, इस इन सारे क्वेश्चंस को मैक्सिमम आप कोशिश सॉल्व करने की कोशिश करो। और आपके साथ जो लोग हैं, क्योंकि आप जब भी हम पढ़ाई करते हैं तो हमारे आसपास के जो का जो सर्किल होता है वो भी पढ़ाई करने वाला ही होता है। तो आप वैसे लोगों को, अपने फ्रेंड्स को या रिलेटिव्स हैं, उन्हें भी समझाओ, जो आपने समझा है उस प्रोसेस को समझाओ, बताओ उन्हें कि कैसे सॉल्व करते हैं। इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे बेनिफिट होगा कि आपका प्रैक्टिस होगा। आप अगर किस कभी अटक भी जाते हो, आपको ऐसा लगता है कि नहीं अब ये सॉल्व नहीं हो पा रहा, तो आपके लिए थोड़ा सा आप देखोगे, इसके मेथड्स को देखोगे तो आपके लिए ये चीज़ बेनिफिशियल होगा। कहते हैं ना, सीखने के लिए आपका नॉलेज तभी बढ़ता है जब आप दूसरे को उस नॉलेज के बारे में बताते हो। आपने अगर कोई चीज़ एक बार पढ़ा, उसे अगर आप उसी चीज़ को आप दूसरे को एक बार पढ़ा देते हो ना, बता देते हो, तो आप ये मानो कि वो बिल्कुल आपके माइंड में फिक्स हो जाता है और वो आप क्रिएटिव तरीके से उस चीज़ को सोचते हो अपने तरीके से। जो मैंने बताया या जो किसी और ने बताया उससे भी अलग तरीके से आप उसे बताने की कोशिश करते हो, सामने वाले को समझाने की कोशिश करते हो, जिससे कि आपको बहुत बेनिफिट होगा। इसलिए आप जो भी पढ़ा करो वो कोशिश करो कि आपके साथ वाले जो भी हैं उन्हें एक बार पढ़ा दिया करो। अगर ये पॉसिबल है तो, अगर पढ़ाना आपके लिए पॉसिबल है तो ठीक है, अगर पढ़ाना आपके लिए पॉसिबल नहीं है तो और आपको लगता है ऐसा कि ये वीडियो हेल्पफुल है तो आप इस वीडियो को शेयर कर लिया करो, जिससे कि आपके साथ के लोग, आपके पहचान के लोग भी अच्छे तरीके से इस चैप्टर को समझ सके, पढ़ सके। ओके, कीप ऑन वॉचिंग। तब तक के लिए नमस्कार।